कि आपकी कमिशनर साब से मुलाख़त होई तो क्या बाच्चित होई आपको कमिशनर साब ने बोला कि मैं कोई आपको वाटर टैक्स और प्रॉपर्टी टैक्स पर एक्जेंशन नहीं दूँगा यह भी बोला कि मैं सर्विसेस इंप्रूफ करने की कोशिश करूँगा लेकिन जब कब होंगी मुझे नहीं पता पोशिश जरूगा हुआ हाल इसका वातलब यह हुआ पुल मिला करके जो है तो रिजल्ट आया जीरो अब रिजल्ट जीरो आया तो उन्हें मुझे कहा कि आप छोड़ दीजें उड़ जाईए कि रिजल्ट तो कुछ आने वाला आमका है जल्ट नहीं आएगा जो लड़ेगा वही सक्सेस्कूल होगा मैं लड़ने वाला छोड़ू आपकी आगे तैयारी क्या है सर नहीं बैठूँगा सामने नहीं बैठूँगा पंजाब के किसान डेड़ साल बैठे रोड पे सारी दुनिया ने उनको कहा कि नहीं हो सकता है लड़ के उपर और आखरी मोधी को जुकना पड़ा और नाकेवर मोधी जुका मोधी के आद से पंजाबी चला गया यह होने वारा है लेकिन इसके लिए ताखत लखटी रखने पड़ेगे जुमून रखना पड़ेगा तो मैं रखने वारा है कमिश्टर साब को आपने एक बोले में पड़ता हूं वकील से पूछता हूं इंटर्प्रेशन करता हूं अरे इंटर्प्रेशन कब करोगे लिखा हुआ है सामने तुम्हारे उसका क्या इंटर्प्रेशन करोगे इंटर्प्रेशन इंटर्प्रेशन का चीज नहीं है इसके अंदर इसके अंदर चाहत की करना है या नहीं करना इसकी चीज आपको करना नहीं है क्यों कि सब मिले हुए चोर के पूरे के पूरे उपर से नीचे तक और गरीब आत में इसके अंदर जो है तो परिशान हो रहा है तो किसी वी तो एक बंदे के काम है कि जो इनकी इनकी खिलाफ खड़ा हो जाए आपको गाउं खड़ा हो गया उस दिन राओ को जुकना पड़ेगा मुझे दो हजार टक की अकीन है अगर मैं बैठा रोंगा तो एक न एक दिन तो जनता को लगे का कि यार बंदा बैठा हुआ है जिस दिन जनता का सर गुम गया ना उस दिन के कमिश्टर क्या और सी एम क्या और पंजब ने बता दिया कि मोदी भी हर सकता है यह किस गली के लोग गलबला है यह लोग